चानक के IAS Academy में आप सभी का स्वागत हैं आज हम बात करेंगे Global Hunger Index 2022 पर 2022 Global Hunger Index पर 121 देशों के मुल्यांकन में भारत 107 वे स्थान पर है 39.1 के समगर स्कोर के साथ भारत में भूप के स्तरकों गंभीर के रूप में वर्गिकरत किया गया है भारत GHI 2021 में 116 देशों में से 101 स्थान पर था और 2020 में मुल्यांकन किये गए 107 देशों में से 94 स्थान पर था यानि कि वर्तमान समय में पहले के comparison में भारत की सिती खराब हुई है GHI के अनुसार भारत में 5 साल से कम उम्र के बच्चों में कुपोर्शन बहुत अधिक है रिपोर्ट के अनुसार बच्चों में Child Wasting Rate 19.3 परतिशत है जो दुनिया के किसी भी देश से सबसे अधिक है वैश्विक भूख सूचकाम के जरिये वैश्विक शेत्रिये और राश्टिये सतरों पर भूख पन डजर रखी जाती है और उसकी गणना की जाती है अब हम भारत के बारे में विस्तार से बात करेंगे कि इस पूरी रिपोर्ट में भारत के बारे में क्या क्या कहा गया है 29.1 अंकों के साथ भारत में भूख का स्तर घंबीर है भारत 2021 में 116 देशों में 101 में नंबर पड़ था जबकि 2020 में 94 राइंग पे था भारत के लिए अपने स्तुरतों के रूप में पाचवे राश्ट्रे परिवार स्वास्तर सर्वेक्षन और FAO यानि कि सयुक्त राश्ट्र के खाद्य और त्रशी संगठन खाद्य सुरक्षा संकेतों का इस्तमाल किया गया है यानि कि इन दो संकेतों के आधार पर भारत का जब है एनालिसस किया गया है पांच साल से कम उम्र के 35.5% बच्चे एविक्सित के साथ भारत, पाकिस्तान और अफगानिस्तान सबसे खराब परदर्शन करने वाले देशों में से है यानि कि ये तीन देश सबसे खराब परदर्शन वाले देशों में से है इस रिपोर्ट की आधार पर 2030 तक स्तत्विकास लक्षय का शुन्य भूप का जो लक्षय है उसको प्राप्त करने में भी बादा हासिल होगी भारत में अल्प पोशन की व्यापक का 2018-2020 में 14.6 पर्टिशन से बढ़कर 2019-2021 में 16.3 हो गई है इसका मतलब है कि दुनिया भर के कुल 82.8 करोड लोगों में से भारत में 22.43 करोड की आबादी अल्प पोशित है पान साल की आयू तक के बच्चों में मृत्युदर के सबसे बड़े संकेतक चाइल्ड वेस्टिंग किस्तिती भी बत्तर हुई है 2012-16 में 15.1 परटिशत से बढ़ कर 2017-21 में 19.3 परटिशत हो गई है भारत पाकिस्तान और अफगानिस्तान में बच्चों में नाटापन की दर्द यानि की चाइल्ड स्टंटिंग रेट 35-38 के बीच है और छेत्र में अफगानिस्तान में यह दर्द सबसे अधिक है इंडेक्स के आधार पर अन्य देशों किस्तिती की बात करें तो इंडेक्स जारी करने वाले संक्षत के अनुसार श्रिलंका 64, नेपाल 81, बांगलादेश 84 और पाकिस्तान 99 नमबर पर है डक्षिन एशिया में केवल अफगानिस्तान ही भारत से पीछे है अफगानिस्तान इस इंडेक्स में 109 नमबर पर है इस इंडेक्स में सुडान, इथोपिया, रवांडा, नाइजेरिया, केनिया, गामेबिया, नामेबिया, कमबोडिया, मयम्मार, भाना, इराक, वियतनाम, लेबनान, ग्युवाना, यूक्रेन और जमेका जैसे देश भी भारत से कहीं उपर है अब हम बात करेंगे Child Stunting Rate के बारे में रिपोर्ट में कहा गया है कि दुनिया में सबसे अधिक भूग के सरवाले छेत्र, दक्षन एशिया में बच्चों में नाटे पन की दर सबसे अधिक है इसमें कहा गया है कि भारत में Child Wasting Rate 19.3% है जो दुनिया के किसी भी देश में सबसे अधिक है और भारत की बड़ी आवादी की कारण यह है इस छेतर के ओस्त को बढ़ाता है अब हम बात करेंगे Global Hunger Index के बारे में Global Hunger Index एक अंतरराश्ट्रिय मानविय संग्ठन कंसर्ण वर्ड वाइल और जर्मनी के एक निजी सहायता संग्ठन वेल्थ यूगर लाइफ द्वारा सयुक्त रूप से परकाशित एक सहे कर्मी की सिमिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट है GHI वेश्विक, शेत्रिय और रास्टे सरपर्थ भूप को व्यापक रूप से मापने और ट्रैक करने के लिए डिजाइन किया गया एक उपकरण है GHI का उदेश्य भूप से निपटने में दुनिया भर के देशों की प्रगती और ऐसा फलताओं का आंकलन करना है GHI स्कोर चार संकेत को पर आधारित होता है ये चार संकेत तक है अलकोशन बच्चों में क्रश्यता अथवा पांच वर्ष से कम आयू के बच्चों का हिस्सा जिनका वजन उनकी उचाई के अनुपात में कम है जो गंभीर कुपोशन को दर्शाता है तीसरा है बच्चों का व्रदी रोध अथवा पांच वर्ष से कम आयू के बच्चों की संख्या जिनकी लंबाई उनकी आयू के अनुपात में कम है जो दिर्ध कालीन को पोशन को दर्शाता है एवं चौथा बाल मृत्युदर इन चार आधारों पर ये जो है आंकडे दर्शाए जाते हैं इस प्रकार आज का हमारा ये टॉपिक यही पर कम्प्लीट होता है हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ आप हमारे यूट्यूब चनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू सो मच दोट फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब तो आर चैनल और प्रेस्ट बेल आइकन तो नेवर मिस इन अप्टेट